दिवाली से ही मुझे बहुत ज़्यादा दही बड़े खाने का मन हो रहा था क्योंकि मैं हर साल बनाती थी और इस बार मैंने नहीं बनाया था। तो आज मैं बना रही हूँ dahi bhalla papdi chaat, जो कि मथुरा की बहुत ही पॉपुलर स्ट्रीट food है और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और जो बड़े मैंने बनाए हैं ना, बहुत ही सॉफ्ट रुई की तरह बने हुए हैं। आप अगर सारे टिप्स एंड ट्रिक्स FOLLOW करेंगे ना तो जो बड़े हैं ना एकदम मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले पापड़ी बनाऊंगी। तो यहाँ पर जो पापड़ी है ना वो मैं मैदे से बना रही हूँ, क्योंकि मैदे से जो पापड़ी ना बहुत ही अच्छी और बहुत ही कुरकुरी बनती है। तो एक कप मैंने यहाँ पर मैदा ले लिया है। उसमें अब हम क्या करेंगे ना कि नमक, अजवाइन वगैरह डालेंगे। तो जो नमक है ना वो मैंने लिया यहाँ पर आधा छोटा चम्मच, बहुत ज़्यादा नमक नहीं ऐड करेंगे। साथ ही आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें अजवाइन डाला है और अजवाइन को ना हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तेल ही ऐड करिएगा, घी मत ऐड करिएगा। तेल से बहुत ही अच्छी कुरकुरी बनेगी। आप चाहें तो तेल को स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। मैं जनरली ऐसे ही बनाती हूँ, बट आज मैंने एक चम्मच तेल ऐड कर दिया, इससे और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगी। और एक चम्मच से ज़्यादा बिल्कुल भी ऐड मत कीजिएगा, नहीं तो क्या होगा ना, जितना ज़्यादा आप मोयन ऐड करेंगे ना पापड़ी उतनी ज़्यादा मतलब तेल को एब्जॉर्ब करेगी, तो ध्यान से ही कीजिएगा। एक कप आटे के लिए एक चम्मच तेल काफ़ी है, इससे ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा। और आटे को ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड लगाएंगे और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। आटा मैंने यहाँ पर गूँथ लिया है, ढक के रख देंगे इसे पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए, ताकि जो आटा है ना थोड़ा फूल जाए।
मुझे खाना बनाना तो अच्छा लगता है, लेकिन जो बर्तनों में तेल, मसाले, हल्दी के दाग रह जाते हैं ना, वो अच्छे नहीं लगते। लेकिन अब बर्तन भी होंगे चुटकी में चकाचक। एक्सपर्ट का डबल एक्शन फार्मूला बनाता है क्लीनिंग आसान और ये 50% कम गलता है। वैसे आज की रेसिपी यूपी की है, तो अपने यूपी के व्यूअर्स के लिए मैं बता दूं कि एक्सपर्ट के 30 के बार में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पूरे 5 बार मिल रहे हैं।
तो चलिए अब बनाते हैं दही भल्ला मसाला, जो दही भल्ले के ऊपर में डालेंगे और ये डालने से दही भल्ला का जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। तो पैन में मैंने यहाँ पर डाल दिया पाँच सूखी लाल मिर्च और ये तीखी वाली मिर्च है। आप चाहें ना तो जो कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए होती है वो और तीखी वाली मिक्स करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद जब मिर्च यहाँ पर थोड़ी सी भुन जाए तो उसमें हम ऐड कर देंगे दो चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन ज़रूर से ऐड कीजिएगा। साथ ही आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने यहाँ पर सौंफ ऐड किया है और आधा चम्मच ही मैंने यहाँ पर काली मिर्च ऐड करी है। सारी चीज़ों को यहाँ पर लो फ्लेम पे हल्का सा भून लेंगे और ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद मैंने इसे यहाँ पर खलबट्टे में डाल दिया है। आप चाहे तो इसे मिक्सर में भी ग्राइंड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सादा नमक और एक चम्मच मैंने यहाँ पर चाट मसाला ऐड किया है। सारी चीज़ों को यहाँ पर दरदरा सा कूट लेंगे।
आप चाहें तो ये चीज़ ना चकले बेलन में भी कर सकते हैं, उसमें बहुत ही अच्छे से पिस जाती है, या फिर सिलबट्टे में भी कर सकते हैं, मिक्सर में भी पीस सकते हैं। और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है। ट्राई करके देखिएगा, आप इसे रायते में भी यूज़ कर सकते हैं। अब बना लेते हैं वड़े। तो मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब मूंग दाल और आधा कप के करीब मैंने यहाँ पर उड़द की दाल को भीगने के लिए रख दिया था चार पाँच घंटे पहले ही, और ये अच्छे से दोनों ही फूल गई है। देखिए आप इस तरह से दोनों ही मतलब दालें लीजिएगा, खड़ी वाली मत लीजिएगा, इससे ना बहुत ही अच्छे वड़े बन करके तैयार होते हैं। सारा पानी हम छान लेंगे और पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, बहुत ही मतलब ज़रूरी बात है एक अच्छा वड़ा बनाने के लिए। और इसे हम ग्राइंड करेंगे, रुक रुक करके ग्राइंड करेंगे, लगातार आप मत चलाइएगा, नहीं तो जो मिक्सर का जार है ना वो गर्म हो जाएगा और वड़े अच्छे नहीं बनेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने अभी तक बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। एक बार इसे मिक्स कर लेंगे और इसे वापस से हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, मैं बार-बार बोल रही हूँ। अब क्या करेंगे कि इसमें पानी ऐड करेंगे, लेकिन कैसा पानी ऐड करेंगे, बिल्कुल ठंडा पानी ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें एक क्यूब बर्फ़ भी ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना, जो हमारी दाल है ना पिस जाएगी, मिक्सर भी गर्म नहीं होगा और ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें। और इसका जो टेक्सचर है ना हल्का सा दानेदार होना चाहिए, बिल्कुल एकदम फाइन नहीं करना, हल्का सा दानेदार रहता है ना तो जो वड़े हैं ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में। तो इसे मैंने यहाँ पर पीस लिया है। पीसने में आप इन सारी बातों का ध्यान रखिएगा, वड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे। और आप इस तरीके से वड़े बनाएंगे ना एकदम रुई की तरह सॉफ्ट मुलायम बनेंगे। अब इसमें डाल देंगे नमक, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड किया है। साथ ही मैं आधा चम्मच मैंने यहाँ पर खड़ा जीरा ऐड किया है और थोड़ी सी मैंने अदरक ग्रेट करके ऐड करी है। आप चाहें तो हरी मिर्ची को भी बारीक बारीक डाल सकते हैं काट करके। अब क्या करेंगे, इसे फेंटेंगे तो आपको लगातार तीन से चार मिनट तक के लिए इसे अच्छे से फेंटना है। जब आप इसे हाथों से फेंटेंगे ना तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और फेंटते फेंटते आपको मालूम चलेगा ये बहुत ज़्यादा लाइट और फ्लफ़ी हो गई है और इसकी जो क्वांटिटी है ना वो भी बढ़ जाएगी। आप देख सकते हैं ये कैसे एकदम लाइट और एकदम फ्लफ़ी हो गई है। अब आपको क्या करना है कि एक कटोरे में पानी ले लेना है और यहाँ पर आप इसे डाल करके चेक कर सकते हैं इस तरह से। थोड़ा सा बैटर को हम लेंगे और पानी में डाल देंगे, ये तैरने लगेगी, मतलब कि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से फिट चुकी है। इसे और ज़्यादा नहीं फेंटना है यहाँ पर। और इससे जो वड़े बनेंगे ना एकदम लाइट फ्लफ़ी और एकदम गोल गोल बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है, इसमें तेल डाल देंगे और ध्यान रहे तेल को यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। साथ ही इधर मैंने दूसरे साइड पानी चढ़ा दी है जिसमें कि हम जो दही बड़े हैं ना भीगने के लिए रखेंगे और पानी में मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है।
तेल भी यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं करना है। हाथ में पानी लगा लेंगे और एक एक करके वड़े डालते जाएंगे। फ्लेम को एकदम लो रखिएगा, नहीं तो क्या होंगे ना कि वड़े ऊपर से बहुत जल्दी से सिक जाएंगे और अंदर कच्चा ही रह जाएगा। फ्लेम को लो रखना है और तेल का जो टेम्परेचर है ना बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, हल्का ही गर्म होना चाहिए। और इस तरह से अगर आप वड़े बनाएंगे ना, धीरे धीरे खुद ब खुद ये तैरते हुए ऊपर आती जाएंगी और एकदम गोल गोल बन करके तैयार होंगी। और जब आप इसे पानी में डालेंगे ना तो इसका जो साइज़ है ना एकदम डबल हो जाएगा। स्टार्टिंग में आप दो तीन मिनट तक के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें, उसके बाद आप धीरे धीरे इसे चलाना स्टार्ट करें। देखिए यहाँ पर जो वड़े हैं ना कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, एकदम गोल गोल फूले फूले बन करके तैयार हुए हैं। आप इन बातों का ध्यान रखिएगा, पीसते समय बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल ऐड मत कीजिएगा और जब भी पानी ऐड कीजिएगा तो एकदम ठंडा पानी ऐड कीजिएगा, फ्रिज से निकाला हुआ। तो जब तक इधर वड़े फ्राई हो रहे हैं और एक बार वड़े फ्राई होने में छः से सात मिनट लग जाएंगे, तब तक मैं क्या करूँगी ना इधर पापड़ी बना करके तैयार करूँगी, क्योंकि वड़े जब फ्राई हो रहे हैं तो वैसे भी कुछ काम नहीं है, इधर मैं पापड़ी भी बना लूँगी तब तक। तो मैंने यहाँ पर एक लोई ले ली है, उसे क्या करेंगे कि हम बेल लेंगे। आप चाहें तो एक एक करके भी बेल करके पापड़ी बना सकते हैं, लेकिन मैं जनरली इसी तरह से एक बड़े रोटी की तरह बेल लेती हूँ और फिर मैं उसे काट देती हूँ। इससे भी पापड़ी बहुत ही अच्छी बनती है। और मैंने पापड़ी की रेसिपी ऑलरेडी पहले भी शेयर की हुई है, बट आप इसे भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनेगी पापड़ी। तो इसे पतला बेलना है, मतलब बहुत ज़्यादा मोटा या फिर बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना, हल्का मीडियम ही रखना है। और देखिए यहाँ पर जो वड़े हैं ना वो भी फ्राई हो गए हैं, इनमें अच्छा सा कलर आ गया है, एकदम बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, मीडियम लाइट कलर ही आपको यहाँ पर रखना है वड़ों का, ऐसे ही वड़े रहते हैं। यहाँ पर मैंने इसे निकाल लिया है। और एक और यहाँ पर बहुत ज़रूरी बात, आपको वड़े फ्राई करके तुरंत से पानी में नहीं डालने हैं। इससे क्या होता है ना, वड़े चिपटे हो जाते हैं। तो थोड़ा सा इसे ठंडा कर लें, उसके बाद आप इसे पानी में ऐड करें। बहुत सारे videos में मैंने देखा है तुरंत वड़े फ्राई करते हैं और पानी में ऐड कर देते हैं। इससे क्या होता है ना, वड़ा बाद में ना चिपटा हो जाता है, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। बाकी के भी वड़े मैंने फ्राई होने के लिए रख दिए हैं। और इधर जो पापड़ी के लिए आटा मैंने मतलब रोटी मैंने बेली थी ना, उसमें हम प्रिक कर लेंगे। तो आप चाकू से कर सकते हैं या फिर फोक से कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो आप यहाँ पर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर चाकू से ही कर रही हूँ और ये करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो जो पापड़ी है ना फूल जाएगी। अब एक छोटे साइज का कटोरी ले ले या फिर ढक्कन ले ले और आप इस तरह से इसे राउंड राउंड शेप में काट सकते हैं। इस तरह से पापड़ी बहुत ही जल्दी और बहुत ही फटाफट बन जाती है और सारे एक साइज़ के भी बन करके तैयार होते हैं।
देखिए इसी तरह से यहाँ पर कितनी सारी पापड़ी एक ही बार में बन गई है। जो एक्स्ट्रा है ना आटा उसे हम हटा देंगे इस तरह से। देखिए यहाँ पर पापड़ी भी बन गई है और यहाँ पर जो दही बड़े थे ना वो भी थोड़े ठंडे हो गए हैं, तो मैंने इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया और इसमें ऐड कर दिया मैंने पानी। हल्की सी गुनगुनी है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी आपको नहीं डालना है। और ये दूसरा वाला बैच था ना उसे ही मैंने फ्राई करके रख दिया है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ही मैं इसे पानी में ऐड करूँगी। अभी तेल का टेम्परेचर यहाँ पर कम है तो मैं इसमें पापड़ी फ्राई कर लूँगी। और पापड़ी को फ्राई करने के लिए ना तेल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लो ही होना चाहिए, तभी जो है पापड़ी बहुत ही अच्छी फ्राई होगी, उसमें एक सुनहरा सा कलर आएगा और अच्छा क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। और हमने पापड़ी बनाने के लिए बहुत ही कम तेल का मोयन लगाया था, तो पापड़ी में बिल्कुल भी तेल एब्जॉर्ब नहीं होगा, बहुत ही अच्छी पापड़ी बनेगी। यहाँ पर जो वड़े थे ना वो भी मैंने डाल दिए हैं क्योंकि ये थोड़े से ठंडे हो गए थे। और पहले वाले देख सकते हैं आप कैसे अपने साइज़ से एकदम डबल हो गए हैं और अभी बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है, बिल्कुल 10 से 15 मिनट ही हुए हैं। और देखिए पापड़ी भी इधर फ्राई हो गई है, तो हम क्या करेंगे कि इसे निकाल लेंगे। और मैंने इधर दूसरा बैच ऐड कर दिया है और एक साथ में ना आप 7 8 10 पापड़ी डाल सकते हैं, मतलब जिस अकॉर्डिंग आप कढ़ाई में तेल डालें उस अकॉर्डिंग आप पापड़ी एक बार में फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सारी पापड़ी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हुई है, आपको देख करके ही मालूम चल रहा होगा, बट फिर भी मैं यहाँ पर आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा क्रिस्पी पापड़ी बनी है हमारी। तो यहाँ पर जो पापड़ी है वो बन के रेडी हो गई है, वड़े बन गए हैं। और बड़े को ना कम से कम डेढ़ से दो घंटा के लिए भीगने के लिए रखें, इससे बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हो जाएंगे। आप चाहें तो इसे ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर बना रही इमली की चटनी। तो मैंने यहाँ पर इमली को थोड़ी देर पहले ही भीगने के लिए रख दिया था गर्म पानी में, जिससे कि बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर मिक्सर वाला छोटा जार लिया है, उसमें मैं इमली के पल्प को ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और एक ज़रूरी बात, यहाँ पर जो इमली में है ना बिल्कुल भी सीड नहीं होने चाहिए, नहीं तो जो मिक्स जार का ब्लेड है ना वो भी ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर सीडलेस वाला इमली है, तो मैंने क्या किया इसे अच्छे से ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया है। जार में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि जो भी इसमें लगी हुई है ना वो निकल जाए। इस तरह से इमली की जो चटनी है ना बहुत ही फटाफट से बन जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं होता है। वैसे इमली की चटनी तो मैंने आप लोगों के साथ कई बार शेयर की हुई है। तो मैंने देखिए यहाँ पर इसे छान लिया है और आप देख सकते हैं इसमें थोड़े बहुत ही रेसे बाहर निकले हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे गैस पर चढ़ा देंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गुड़। तो गुड़ की क्वांटिटी आप थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा क्योंकि इमली की जो चटनी है ना थोड़ी मीठी ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर तकरीबन थ्री बाय फोर कप के करीब गुड़ का जो पाउडर आता है ना वो ऐड किया है, क्योंकि इससे बहुत ही जल्दी फटाफट से हमारी चटनी बन जाती है। आप चाहें तो जो मतलब ब्लॉक आता है ना वो भी ऐड कर सकते हैं, कोई सा भी गुड़ ऐड किया जा सकता है।
तो यहाँ पर दोनों चीज़ें अच्छे से बॉईल हो गई है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। फ्लेम को मैंने यहाँ पर ऑफ़ कर दिया है। साथ ही काला नमक ऐड किया है, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर एक चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ सौंठ का पाउडर, जिस मतलब जो ड्राई वाला जिंजर होता है ना, उसका पाउडर आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। अगर हो तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया एक चम्मच मगज़ दाना। इससे जो चटनी का टेस्ट है ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहें ना छोटे छोटे काजू वगैरह भी काट के ऐड कर सकते हैं, क्योंकि दही बल्ले में ये चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। देखिए हमारी चटनी बन कर के तैयार है और इसे और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। और अब मैंने लिया यहाँ पर दो कप दही और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ डेढ़ चम्मच के करीब चीनी। दही जो है ना फ्रेश है, बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है, उसी हिसाब से आप चीनी ऐड कीजिएगा और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। आप यहाँ पर दही को बिल्कुल भी मिक्सर में मत चलाइएगा, नहीं दही तो बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी। यहाँ पर देखिए जो दही बड़े हैं ना, डेढ़ घंटे हो गए हैं और ये एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। मैं आपको एक तोड़ करके दिखाती हूँ। इसके अंदर देख सकते हैं कितनी प्रॉपर परफेक्ट जाली आई है। इस तरह से अगर आप दही भल्ले, दही बड़े कुछ भी बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन करके तैयार होगी। पानी मैंने यहाँ पर निकाल लिया और मैं इसे ऐड कर रही हूँ दही में, क्योंकि इससे ना दही थोड़ी सी मतलब ठंडी है तो और भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे हमारे दही भल्ले खाने में। इसे क्या करेंगे, अच्छे से डिप करके छोड़ देंगे तकरीबन दस मिनट तक के लिए दही में, ताकि हमारे भल्ले बहुत ही ठंडे ठंडे लगे खाने में। अभी मैं बनाऊंगी यहाँ पर हरी चटनी चाट वाली। तो मैंने क्या किया ना कि एक मुट्ठी के करीब धनिया, मतलब धनिया की पत्ती डंठल के साथ ही डाली है, आठ से दस पुदीने की पत्ती, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्ची और दो छोटी छोटी लहसुन की कलियां ऐड करी है। साथ ही आधा चम्मच जीरा, नमक और एक चम्मच मैंने यहाँ पर आमचूर ऐड किया है और साथ ही हींग ऐड कर रही हूँ और दो चम्मच दही ऐड कर देंगे। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। आप चाहें ना तो आमचूर की जगह पे नींबू भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास नींबू नहीं थी इसीलिए मैंने यहाँ पर आमचूर ऐड किया है। देखिए चटनी कितनी ज़्यादा अच्छी बनी है, इसका कलर आप देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट लगती है। किसी भी चाट में डाल लें, समोसे के साथ, कचौड़ी, पकौड़ी, किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें रेडी हो गई है। अब बनाते हैं हम अपना <laughs> dahi bhalla papdi chaat. तो मैंने यहाँ पर थोड़े से उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे कि मैं यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ। क्या करेंगे कि हम एक एक पापड़ी लेंगे और इस तरह से इमली की चटनी में डिप करके रखते जाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो दही भल्ले थे ना, जो हमने दही में डिप करके रखा था, उसे हम ऐड कर देंगे। तो चार पापड़ी के लिए चार से पाँच दही भल्ले ऐड कीजिएगा। ऊपर से थोड़े से जो आलू है ना उबले हुए वो ऐड कर देंगे और खूब सारा इसमें दही ऐड करेंगे। एकदम ठंडी ठंडी मीठी दही बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। साथ ही जो सौंठ वाली इमली की चटनी थी ना वो ऐड करेंगे, हरी चटनी ऐड करेंगे और जो दही भल्ला मसाला है ना, वो ऐड करेंगे। इसके बिना दही भल्ले खाने बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, तो ये ज़रूर से आप ट्राई कीजिएगा। आप चाहें तो ऊपर से अदरक के लच्छे भी ऐड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर दही भल्ले कितने ज़्यादा सॉफ्ट, नरम, मुलायम बन कर के तैयार हुए हैं। तो आप लोग इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी आज की।